Hello everyone, welcome back to our channel Study Isle. तो आज हम लोग arithmetic progression NCERT exercise 5.2 का सॉल्यूशन question No 13 से कंटिन्यू करेंगे। जितने लोग पहली बार चैनल को आए हो, चैनल को विजिट कर रहे हो, उनको हम बता दें अगर question नंबर 1 से लेकर 12 तक अगर तुम्हें कहीं भी प्रॉब्लम है तो उनके हमने अलग पार्ट्स, तीन पार्ट्स में वीडियो डाल रखे हैं, तो वहाँ देख सकते हो। लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा पूरे प्लेलिस्ट का, Arithmetic Progression का, ठीक है। और आई बटन पर क्लिक करोगे तो तुम्हें वहाँ भी मिल जाएगा प्लेलिस्ट। तो आज हम लोग इस पार्ट में question No 13 से कंटिन्यू करेंगे। तो अगर वीडियो पसंद आए तुम लोगों को, वीडियो अच्छा लगे, यूजफुल लगे, तो वीडियो को लाइक और शेयर करना। और जितने लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल अगर तुम्हें यूजफुल लगता है चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो और बेल आइकन दबाना मत भूला करो। ओके, चलो तो कंटिन्यू करते हैं हम लोग आज का वीडियो अपना question No 13 से, NCERT arithmetic progression NCERT exercise 5.2। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो question No 13 जो है, how many 3 digit numbers are divisible by 7। वो कह रहा है कितने 3 डिजिट नंबर होंगे जो 7 से डिविजिबल हो जाएंगे, 7 से डिवाइड हो जाएंगे, तो 7 के मल्टीपल होंगे, ठीक है। अगर मल्टीपल ऑफ 7 पूछता तो भी एक ही बात है, ठीक है। यहाँ डिविजिबल बाय 7 मतलब 7 से डिवाइड होने वाले नंबर, ठीक है, कितने 3 डिजिट नंबर होंगे। तो हम इस टाइप के क्वेश्चन में क्या करते हैं ना कि 3 डिजिट नंबर, तो हम फर्स्ट 3 डिजिट नंबर देख लेते हैं कौन 7 से डिवाइड हो रहा है, ठीक है। तो जैसे अगर तुम सीरीज लिखोगे तो पता है तुम्हें जो 105 जो है वो फर्स्ट 3 डिजिट नंबर है जो 7 से डिवाइड हो रहा है, ठीक है। तो सेकंड जो आएगा उसमें क्या होगा, 105 में तुम 7 ऐड कर दोगे 112 हो जाएगा। थर्ड क्या हो जाएगा, 119 हो जाएगा। ये सीरीज चलेगी। उसने कहा 3 डिजिट नंबर, तो लास्ट नंबर जो हो जाएगा वो तुम्हारा 994 हो जाएगा। आपको अगर सर लास्ट नंबर 994 कैसे समझ में आया, ये कैसे निकालेंगे? देखो कुछ नहीं, अगर डायरेक्टली निकालने में प्रॉब्लम है, तुमने क्या किया, लास्ट 3 डिजिट नंबर जो होता है वो क्या होता है, अगर लास्ट 3 डिजिट नंबर की बात करें तो वो हो जाएगा 999। इसके बाद आ जाएगा 1000, वो 4 डिजिट नंबर हो जाएगा। तो लार्जेस्ट 3 डिजिट नंबर्स यही है। इसको हमने क्या किया, 7 से डिवाइड कर लिया, ठीक है। तो 1 टाइम्स 7 आ गया, क्लियर। तो यहाँ पे क्या आ गया, 2, 29, 4 टाइम्स 28, क्या आ गया 1, फिर 19 आ गया, 2 टाइम्स 14, 5 आ गया, तो रिमाइंडर 5 आ गया, रिमाइंडर 5 आ गया। तो हमने क्या किया, रिमाइंडर 5 आ रहा है तो ट्रिपल नाइन में 5 माइनस कर दिया, ट्रिपल नाइन में 5 माइनस कर दिया, ये हो जाएगा डबल नाइन फोर, तो ये 7 का मल्टीपल हो जाएगा। ऐसे निकाल लिया हमने, ठीक है, अगर फाइंड करने में प्रॉब्लम हो तो ऐसे निकाल सकते हो। क्लियर। अब तुम्हें यहाँ पे एक ap बन गया जिसका फर्स्ट टर्म 105, कॉमन डिफरेंस 7 का दिख रहा है, क्योंकि उसने 7 का मल्टीपल पूछा है तो 7 7 की सीरीज आगे बढ़ती जाएगी। तो उसने पूछा है ये जो सीरीज चल रहा है 105, 112, 119 ऐसे ही लिखते जाएंगे तो ट्रिपल नाइन फोर तक पहुंचते पहुंचते नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे, एन पूछा गया बेसिकली, क्योंकि तुम्हें यहाँ पे फर्स्ट टर्म पता है, कॉमन डिफरेंस पता है, तो बेसिकली एन पूछा है। तो हमने मान लिया कि जो 994 है ये एनथ पोजीशन पे है, इसकी पोजीशन जो है वो एन पोजीशन है, एनथ पोजीशन पे है। तो ए एन तुम्हारे पास यहाँ पे आ गया double nine four, nine hundred ninety four. First term की बात करें वो दिख रहा है 105 और कॉमन डिफरेंस 7 का है, क्योंकि 7 7 की सीरीज बढ़ती गई है, मल्टीपल ऑफ 7 पूछा गया है। तो ए एन यहाँ पे हो क्या जाएगा, A plus N minus one D, और हमें एन निकालना है क्योंकि ए एन पता है, ए पता है, डी पता है, अननोन एन है, तो एन ही फाइंड करेंगे। ए एन कितना है डबल नाइन फोर, ए कितना है 105, एन माइनस वन डी। अब इसको बस सिंप्लीफाई करना है और सिंप्लीफाई करके तुम्हें आंसर निकालना है। तो double nine four minus one zero five is equal to N minus one D की value seven, double nine four minus one zero five ये तुम्हारा आ जाएगा double eight nine, N minus one seven. तो हमने क्या किया, N minus one is equal to double eight nine को सेवन से डिवाइड कर दिया। ठीक है, डिवाइड करने के बाद ये आएगा तुम्हारा one two seven, one twenty seven. तो एन की value one twenty seven plus one is equal to one twenty eight. तो कहने का मतलब है अगर 105 से स्टार्ट करोगे और 994 तक जाओगे तो नंबर ऑफ टर्म्स कितने हो जाएंगे 128। तो 128 ऐसे नंबर है जो 7 के मल्टीपल्स होंगे, 3 डिजिट नंबर जो होंगे वो 7 के मल्टीपल होंगे, वो 128 नंबर्स हैं। क्लियर। चलो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 14। 14 कह रहा है how many multiples of 4 lie between 10 and 250। तो एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन, बस मल्टीपल ऑफ 4 आ गया यहाँ पे। तो मल्टीपल 4 हो, मल्टीप्लाइज ऑफ 4 हो या डिविजिबल बाय 4 हो, एक ही बात है। बिटवीन 10 एंड 250, 10 एंड 250 के बीच में कितने नंबर्स हैं जो 4 के मल्टीपल्स होंगे, 4 से डिवाइड हो रहे होंगे एग्जैक्टली। तो फर्स्ट नंबर जो होगा वो 12 होगा, पता है। 10 तो डिवाइड नहीं होता, 11 डिवाइड नहीं होगा, 12 होगा फर्स्ट नंबर। 12 के बाद फिर 4 4 का सीरीज आगे बढ़तेगा, 16, 20, 24, और लास्ट नंबर हमें पता है 250 डिवाइड नहीं होता, तो 250 से जस्ट पहले जो होगा वो 248 होगा। वैसे निकाल लो, 250 को 4 से डिवाइड कर दो, अगर एग्जैक्टली डिवाइड हो गया, रिमाइंडर 0 आ गया तो 250 डिवाइड हो रहा है, नहीं आया तो जो भी रिमाइंडर आएगा उसको 250 से माइनस कर देना, तो 248। तो यहाँ पे पूछा गया है how many मल्टीपल्स, ठीक है। तो कितने नंबर्स होंगे अगर 12 से स्टार्ट करते हो और इस सीरीज को 4 4 का इंक्रीमेंट करते जाते हो 248 तक जाते हो तो नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे ये पूछा गया है बेसिकली। तो अगेन यहाँ पे मान लिया नंबर ऑफ टर्म एन है, तो इसकी पोजीशन क्या हो गई 248 की एनथ पोजीशन पे है, तो ए एन यहाँ पे तुम्हें 248 गिवन है। फर्स्ट टर्म 12, कॉमन डिफरेंस 4 4 का इंटरवल इंक्रीज होता जा रहा है तो ये हो जाएगा 4, तो 16 माइनस 12 या 20 माइनस 16 कुछ भी कर लो 4 आएगा। ए एन क्या होता है? ए एन होता है A plus N minus one D. A N क्या है यहाँ पे 248, तो 248 A 12 plus N minus one D की वैल्यू 4, ठीक है। अब 248 में 12 माइनस कर दो, ये 12 को माइनस कर दिया तो ये हो जाएगा 236 is equal to N minus one four, तो N minus one is equal to 236 upon four, ये सिंप्लीफाई किया, ये तुम्हारा आ जाएगा 59, तो एन की वैल्यू आ गई 59 plus one is equal to 60। तो नंबर ऑफ मल्टीपल्स कितने हो जाएंगे? 60 हो जाएंगे। अगर 4 से लेके 250 तक लिखते हो तो नंबर ऑफ मल्टीपल्स 60 हो जाएंगे। इसका मतलब ये है। क्लियर है? चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 15 पे। 15 पे क्या कह रहा है? For what value of N the nth term of two A P, दो ap गिवन है यहाँ पे, क्लियर है? दो ap है, एक ap ये है, एक ap ये है। तो कह रहे हैं कि एन की वैल्यू क्या होगी जिसपे इनके nth दोनों सीरीज का जो nth term होगा वो इक्वल हो जाएगा। मतलब बेसिकली पूछ रहे हैं कौन सा टर्म जो है दोनों सीरीज का इक्वल हो जाएगा। क्लियर है? मतलब इस सीरीज को तुम लिखते जाओ और इस सीरीज को लिखते जाओ तो वो कौन सा टर्म होगा, कौन से पोजीशन पे वो टर्म आएगा, या बेसिकली पोजीशन पूछ रहे हैं जहां पे दोनों ap का टर्म इक्वल हो रहा होगा, वो कौन सी पोजीशन होगी, ठीक है। बस ये पूछा गया है, बेसिकली एन पूछा गया है, एन दोनों का एन इक्वल करना है हमें। क्लियर है? कोई बात नहीं, तो करते हैं। देखो फर्स्ट ap जो है, फर्स्ट ap जो है वो है 63, 65, 67, ये चल रहा है। तो इनका फर्स्ट हमने कैपिटल ए मान लिया, वो 63 है। कॉमन डिफरेंस कैपिटल डी मान लिया, वो कितना हो जाएगा 65 माइनस 63, 2, ये हो जाएगा। क्लियर? सेकेंड ap जो है ap टू, वो 3 है, 10 है, 17 है, चल रहा है। तो इसका फर्स्ट में हमने 3 मान लिया और कॉमन डिफरेंस 10 माइनस 3 7 हो गया, ठीक है। एनथ टर्म की बात की गई है तो इसका जो एनथ टर्म होगा वो क्या हो जाएगा, a plus N minus one capital D. तो यहाँ पे ए क्या हो जाएगा, 63 plus N minus one capital D two है। सिंप्लीफाई किया, 63 प्लस टू एन माइनस टू, तो sixty three minus two, sixty one plus twice of n, ये आ गया sixty one plus twice of n. इसका ए एन निकाला हमने, ठीक है, दूसरे वाले ap का ए एन निकाला इसका, तो इसका ए एन क्या हो जाएगा, a plus n minus one d, nth term. A कितना है इसका, three, n minus one, d कितना है सेवन, तो three plus seven n minus seven, तो ये कितना हो गया सेवन एन माइनस फोर, ठीक है। तो उसने कहा है कि nth टर्म हमें इक्वल चाहिए, nth टर्म हमें इक्वल चाहिए, तो हम क्या करेंगे, इसका जो nth टर्म आया है और इसका nth टर्म जो आया है उसको इक्वेट कर देंगे, तो इक्वेशन वन इक्वल को इक्वेशन टू हो जाएगा। तो इक्वेशन वन क्या है हमारे पास, sixty one plus twice of n, और equation two seven n minus four, ठीक है। हमें दोनों को इक्वल करना है क्योंकि उसने कहा है कि for what value of n, n की क्या वैल्यू होगी जिसपे nth टर्म इक्वल हो जाएगा, तो nth टर्म तो हमारा यही है ना दोनों ap का, इसको इक्वल कर देंगे हम, तो ये हो जाएगा सिक्सटी वन प्लस फोर, ये हो जाएगा seven n minus two n, sixty five is equal to five n, तो एन की वैल्यू हो गई सिक्सटी फाइव अपॉन फाइव मतलब थर्टीन, ठीक है। तो थर्टींथ पोजीशन पे जो टर्म आएगा वो इक्वल होगा दोनों ap का, ठीक है। ये ap लिखते जाओ और इस ap को लिखते जाओ, थर्टींथ पोजीशन पे जो भी टर्म आएगा इस ap का और इस ap का दोनों इक्वल हो जाएगा, इसका मतलब ये है। क्लियर है? चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। सिक्सटीन क्या कहा है, determine the ap whose third term is sixteen. एक ap डिटरमाइन करना है जिसका थर्ड टर्म जो है वो सिक्सटीन है and seventh term exceed the fifth term by twelve. Again यहाँ पे हमें एक ap फाइंड करना है जिसका थर्ड टर्म गिवन है, तो ap फाइंड करने के लिए हमें first term and common difference चाहिए, तो दो अननोन निकालना है, दो इक्वेशन चाहिए, दो इक्वेशन यहाँ पे गिवन। तो मान लिया कोई ap जिसका फर्स्ट टर्म ए है, कॉमन डिफरेंस डी है, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या है यहाँ पे थर्ड टर्म सिक्सटीन है, थर्ड टर्म मतलब ए थ्री, ए थ्री क्या होता है, a plus twice of d, तो ये किसके इक्वल है, सिक्सटीन के इक्वल है। तो a plus twice of d तुम्हारा क्या आ गया, a plus twice of d is equal to sixteen, first equation. और सेकेंड इक्वेशन जो है वो कह रहा है सेवंथ टर्म जो है वो फिफ्थ टर्म से ट्वेल्व एक्सीड कर रहा है, तो जो भी सेवंथ टर्म है ए सेवन वो अपने फिफ्थ टर्म से ट्वेल्व ज़्यादा है, तो ए सेवन क्या हो जाएगा, a plus sixty, A five क्या हो जाएगा, a plus four d plus twelve, तो ए और ए यहाँ पे कैंसिल आउट, तो six d minus four d, six d minus four d is equal to twelve, तो two d is equal to twelve, this imply that d is equal to twelve upon two six. D की वैल्यू तुम्हारे पास आ गई सिक्स, अगर डी सिक्स आ गई तो डी को पुट कर दो इक्वेशन फर्स्ट में और वहां से ए निकाल लो, तो हमने डी को पुट कर दिया इक्वेशन फर्स्ट में, यहाँ पे हमने डी को पुट किया तो a plus two into six is equal to twelve, sixteen. A plus twelve is equal to sixteen, तो A is equal to sixteen minus twelve is equal to four. तो फर्स्ट टर्म फोर हो गया, कॉमन डिफरेंस डी हो गया, कॉमन डिफरेंस डी जो है सिक्स के इक्वल हो गया। तो ap क्या हो जाएगा, अगर ap लिखने जाओगे तो first term four, second term इसमें डी ऐड करते जाओ, four plus six ten, third term ten में सिक्स ऐड कर दो सिक्सटीन, ट्वेंटी टू, ये तुम्हारा सीरीज बन जाएगा यहाँ पे ap का। क्लियर? मतलब ap क्या होता है, A, A plus D, A plus twice of D, A plus thrice of D, ये चलता जाता है। वही हमने लिख दिया फोर, यहाँ पे डी ए और डी पुट करते जाओ, फोर टेन सिक्सटीन ट्वेंटी टू आता जाएगा। क्लियर है? चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number seventeen. Find the twentieth term from the last. पीछे से उसने कहा है ट्वेंटियथ टर्म फाइंड करो। देखो एक होता है कि अगर उसने पूछा बोला है पीछे से ट्वेंटियथ टर्म फाइंड करो, तो तुम पीछे से जो ट्वेंटियथ टर्म होगा उसके पोजीशन तुम आगे से निकाल सकते हो, एक वो मेथड है। उससे सिंपल ये है कि ap को रिवर्स कर दो। मतलब तुम्हारे पास ap क्या गिवन है, ap जो यहाँ पे गिवन है वो गिवन है थ्री एट थर्टीन, ये चल रहा है टू फिफ्टी थ्री, ठीक है। तो अगर वैसे देखो यहाँ पे ये चल रहा है, तो यहाँ इसके अकॉर्डिंग अगर ये चल रहा है तो क्या होगा, उसने कहा है twentieth term from the last, अगर लास्ट से बोला गया है तो इस ap को रिवर्स कर दो। आपको उसे रिवर्स करने का मतलब, रिवर्स करने का मतलब कुछ नहीं है, उल्टा कर दो। तो ap को लिख लो टू फिफ्टी थ्री, ये चलता जाएगा थर्टीन एट थ्री, ऐसे लिख लिया। क्लियर? अब उसने पूछा है ए ट्वेंटी, तो ए ट्वेंटी निकाल लो अब। तो ये जो ए ट्वेंटी आएगा वो पीछे से आ जाएगा क्योंकि हमने ap को पीछे से लिख दिया, सिंपल सी बात है। क्लियर है? तो कभी भी पीछे से पूछता है तो ap को रिवर्स कर दो, ap को रिवर्स कर दो। अब देखो यहाँ पे कॉमन डिफरेंस अगर बात करें फर्स्ट टर्म, तो पहले फर्स्ट टर्म थ्री गिवन था, लेकिन हमने ap को रिवर्स कर दिया क्योंकि पीछे से पूछा गया है टर्म। देखो फ्रॉम द लास्ट, तो पीछे से देखना है हमें, तो फ्रॉम द लास्ट पूछा गया है, तो हम यहाँ पे फर्स्ट टर्म जो हो जाएगा वो तुम्हारा टू फिफ्टी थ्री हो जाएगा। कॉमन डिफरेंस डी निकालना है तो थ्री माइनस एट कर दो, एट माइनस थर्टीन कर दो, ये तो करते हैं हम। नेक्स्ट टर्म को उसके प्रीवियस टर्म से माइनस करते हैं, तो थ्री माइनस एट माइनस फाइव हो गया। उसने ए ट्वेंटी पूछा है तो ए ट्वेंटी क्या हो जाएगा, ए प्लस नाइनटीन डी। ए कितना है two fifty three plus nineteen, D की वैल्यू माइनस फाइव, तो two fifty three minus ninety five is equal to one fifty eight. तो पीछे से जो ट्वेंटियथ टर्म पे जो नंबर आएगा वो वन फिफ्टी एट होगा। क्लियर है? तो कभी भी पीछे से पूछता है कोई भी टर्म फाइंड करो पीछे से, तो ap को रिवर्स कर दिया करो बस। तो कॉमन डिफरेंस अगर पहले फाइव था, देखो पहले कॉमन डिफरेंस कितना था फाइव, तो अगर ap को रिवर्स करोगे तो वो माइनस फाइव हो गया।
अगर माइनस फाइव होता तो ये फाइव हो जाता। क्लियर है, समझ में आ गया होगा। तो आज इस पार्ट में हम लोग क्वेश्चन नंबर 17 तक ही कर रहे हैं, नेक्स्ट पार्ट में हम लोग आगे कंटिन्यू करेंगे क्वेश्चन नंबर 18 से। तो उम्मीद है सारा क्वेश्चन समझ में आया होगा जो आज हमने किया है। अगर कहीं भी कोई डाउट हो, अभी फिर भी समझ में नहीं आता है तो वीडियो को थोड़ा सा दोबारा देखा करो, फिर भी समझ में नहीं आता है तो कमेंट सेक्शन में डाल दिया करो। ओके, चलो, अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबाना मत भूलना। जल्दी मिलेंगे अपने नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।